गुरकपूर न्यूज के हेडलाइन के प्रावज़क है एस्प्रा गुरकपूर न्यूज के साह प्रावज़क है डक्टर राना हस्पिटल प्रावेट लिविटेट एंट्रामा सेंटर उत्तर प्रदेश में कोरोना का जब पहला की साय तब था एक लैब रोजाना चमता की 50 टेस्ट करने की अब उत्तर प्रदेश में है 30 लैब जिसने प्रति दिन हो रहा है 10,000 टेस्ट अगले हफ़ते इसे बढ़ा कर किया जा रहा है 15,000 कोरोना से लड़ने को 33 ववस्था प्रत जिवना उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ ने कहा प्रदेश के सभी जिनपदों में लगा रहे है ट्रूनेट मसीन जिससे एक घंटे में आ जाएगी सैंपल की रिपोर्ट गोरेखपुन्यों से बात करते हैं मंदला युक्त ने कहा मंदल में 200 के करीब है कोरोना के एक्टिव मरीज जबकि 90 मरीज ठीक होकर जा चुके है घर मंदला युक्त ने लोगों से की अपील कहा लगाएं मास्क करे सोसल डिस्टेंसिंग का पालर सहायक सुक्षा भर्ती के लिए काउंसलिंग प्रक्रिया पर उच्च न्याले ने लगाई रोक बीएस से ने कहा अगली आदेश के बाद सुरू होगी काउंसलिंग मंदला युक्ति अधिक्ष्टा में संपन्य हुई बाड की तैयारी एवं आपदा प्रबंधन विश्यक बैठक 15 जून तक सभी नालों के सफाई के दिये निर्देश कहा बाड बचाव कारियों को शीर स्प्रात्मिक्ता के आधार पर करे पूरा जमीन के विवाद ले युवक्ति हत्या के मामले में हर पुर्बुधर थाने की पुलिस ने तीन नामजद हत्या आरोपियों को किया गरफतार आला कतले किया बरामत एसपी साउथ विल्कुमा सिर्वास्तों ने किया खुलासा पूर्बुधर रेलवे हॉस्पिटल में कुरोना मरीज के चल रहे इलाज के दोरा नौ मरीजों की रिपोर्ट नेगेटिव आने पर उन कुरोना चैंपियन्स को फल और ड्राइफूट देकर स्यम्मो और पूर्बुधर रेलवे अस्पताल के प्रमुक्ची किस्ता ने देशक ने किया डिस्चार्ज कुरोना चैंपियन्स ने पूर्बुधर रेलवे अस्पताल स्वास्त विभाग और कुरोना वारियर्स को दिया धन्यवाद गोर्यकूरे मिले तीन नय कुरोनाप मरीज अब 116 हुई पॉजिटिव मरीजों की संख्या 29 हुए डिस्चार्ज एक्टिव केसों की संख्या हुई एक क्यासी सीमो डॉक्टर श्रीकान तिवारी ने दी जानकारी डीम और एससपी ने किया पड़ाल गंज के चैनपूर, बेलसडी, आनंदगड, महुआ पार, सहसो, डाड, हॉट्सपोर्स का निरक्षन सभी के स्वासजाच की दिये निर्देश और SDM सदर गौरफ सिंग सोगरवाल दौरा सदर तहसील के कुरोना हॉट्सपोर्टों का किया गया निरक्षन, टूल स्टेप डिलिवरी के विसे में किया गया निर्देश से, सील हुए एरिया में लोगों को कोई असुविधा ना हो इसके लिए दिये निर्देश